बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। जैसे कि लास्ट हमने 6.27 तक डिस्कशन कर ली थी और यहाँ पर नेट present value के जो Exam important questions थे वो कंप्लीट हो गए। 6.28 टू ऑनवर्ड IRR के क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। IRR है क्या, इसकी डिटेल वीडियो मैंने शॉर्ट में बनाई हुई है, वो मैं at the end of this video आपको उसका आ, वीडियो दे दूंगा, तो आप वहाँ पर उससे देख लीजिएगा, ठीक है। अच्छा जी, स्टार्ट करते हैं 6.28। Calculate the IRR of the project. Project का IRR कैलकुलेट कर दें, जबकि ईयर्स दे दिए 0 2 3 और कैश फ्लोज दे दिए। ईयर 0 में हमारे पास 5 मिलियन, इसका मतलब ये नेगेटिव मीन ये कैश आउटफ्लोज है, और 1 2 3 ये हमारे पास 3 कैश इनफ्लोज आ गए, ठीक है। और उसने कहा कि इस प्रोजेक्ट का बताएं IRR क्या है, तो याद रखिएगा IRR कैलकुलेट कर लेंगे अगर हमें present value या कैश इनफ्लोज और आउटफ्लोज दिए हों और वहाँ से वो हमसे IRR पूछ ले, तो उसका फॉर्मूला ये होता है कि present value of cash inflow equal to present value of cash outflow, ठीक है। हम दोनों को इक्वल कर देंगे और यहाँ से जो रेट आएगा इस रेट का नाम IRR होगा, ठीक है। तो हमने क्या करना है, present value को इक्वल कर देना है। What is the present value of cash inflows, तो present value cash inflows 3 है हमारे पास। Number 1 is 1 million, 1 plus R to raise power minus one क्योंकि ये 1 ईयर पर है, plus 5.2 million, then 5.2 million 1 plus R to raise power minus two plus 0.85, तो 0.85 1 plus R to raise power minus three. ये तो हो गया present value of cash inflow, ये इक्वल होगा present value of cash outflow that is 5 million, यहाँ पर आ जाएगा 5, ठीक है। बस ठीक है, हमारा काम अब ख़त्म हुआ। हम क्या करेंगे, इस सारी वैल्यूज़ को कैलकुलेटर में पुट करेंगे, ठीक है। और कैलकुलेटर जो ये आर बताएगा ये आर हमारा IRR होगा, ठीक है, और वो आना चाहिए 19.2%। लेट्स सी ये nine point, nineteen point two percent आता है या नहीं आता। जी, आ, यहाँ पे कैलकुलेशन करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास आ जाएगा 1 ब्रैकेट और 1 प्लस आर, तो आर अल्फा और एक्स आ गया, ठीक है। उसके बाद to raise power minus one, ये माइनस वन आ गया, ठीक है, और plus five point two bracket one plus R alpha X, ठीक है, और to raise power minus two plus point eight five और वन प्लस अगेन एक्स जो हमारा आर होगा अननोन, और पावर इसकी हो जाएगी minus three, present value inflow और इक्वल प्रेस करना है, अल्फा दिस इक्वल इक्वल बन गया, and the outflow is five, here is five, और शिफ्ट सॉल्व करेंगे तो ये हमारा आंसर आ जाना चाहिए। लेट्स सी हमारा आंसर क्या आता है। तो आंसर आ गया 19.21, तो यहाँ पर हमारे पास आ गया 19.21, तो ये हमारे पास एग्जैक्ट आंसर आ गया, ठीक है। बाकी सारे क्वेश्चन आप लोगों ने इस तरह कैलकुलेट से करने हैं। तो पहले वाला क्वेश्चन मैंने आपको सिखा दिया, उम्मीद करता हूँ बाकी वाले क्वेश्चन आप खुद सॉल्व कर लेंगे, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जनाब। अच्छा जी, नेक्स्ट क्वेश्चन में एग्जामिनर कह रहा है कि अब प्रोजेक्ट कॉस्टिंग 3 मिलियन, एक प्रोजेक्ट कॉस्ट 3 मिलियन का कर रहा है, expected to generate cash 0.15 million, 0.25 million, 0.3, 0.35 million at the end of each of the next 3 year. The IRR of the project is, बताएं इस प्रोजेक्ट का IRR क्या है, ठीक है। तो बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है, कोई डिफिकल्टी लेवल नहीं है। तो फॉर्मूला क्या IRR कैलकुलेट करने का, present value of cash inflow equal to present value of cash outflow. Inflow कितना सबसे पहले 0.15, तो क्या करना है 0.15 1 plus R to raise power minus one plus 0.25, तो 0.25 1 plus R to raise power minus two plus 3.35, 3.35 1 plus R to raise power minus three equal to 3 million, यहाँ पे 3 रखूँगा। क्या करना है, इस सारी इक्वेशन को कैलकुलेटर में पुट करना है, जैसे कि मैंने ऊपर वाले को पुट किया, तो आर आपका आ जाएगा 8.16%, ठीक है, जो कि हमारा ये डेल्टा ऑप्शन बन जाएगा। तो सिंपल सा क्वेश्चन, कोई डिफिकल्टी लेवल नहीं है, इजी पीजी क्वेश्चन है, ठीक है। इनको सॉल्व करते जाएं, एंजॉय करते जाएं, ठीक है जी। अच्छा जी, <clears throat> सिक्स पॉइंट, अच्छा तीन क्वेश्चन दूर हैं, ठीक है हमारे। फिर discounted cash flow, present value of annuity, NPV IRR complete हो जाएगा Exam important questions के हवाले से, ठीक है। सिक्स पॉइंट थर्टी देखते हैं जनाब। A project costing 2 million expected to yield 1 lakh, 2 lakh और 23 लाख, और find the IRR of the project. फिर वही आसान सवाल, present value cash inflow equal to present value of cash outflow. Inflow में 1 लाख, 2 लाख और तेईस लाख आ गया। अब यहाँ पे एग्जामिनर ने थोड़े से साइंसदान बनने की कोशिश की है तो कोई मसला नहीं है। अब यहाँ पे लाख लाख दे दिए और यहाँ पे टू मिलियन लिख दिए, तो हमें पता है टू मिलियन में सिक्स जीरोज होते हैं, ठीक है, टू मिलियन में सिक्स जीरोज होते हैं, ठीक है। अब यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, काम आसान करने के लिए वन वन लाख पूरा के पूरा आप राउंड कर सकते हैं, ठीक है। तो पाँच पाँच जीरो हर एक में से कॉमन ले लें, ठीक है, पाँच पाँच जीरो हर एक में से कॉमन ले लें। जब मैंने फाइव फाइव जीरो कॉमन, आप सिक्स सिक्स जीरो भी कॉमन ले सकते हैं, आपकी मर्जी हुआ करेगी, ठीक है। तो मैंने क्या कर लिया, फाइव फाइव जीरो कॉमन ले लिए, तो इनफ्लो में वन रह गया, तो मेरे पास कुछ इक्वेशन ये बन जाएगी, one plus R to raise power minus one plus, अब पाँच जीरो कॉमन ले लिए तो यहाँ पे टू रह जाएगा सिर्फ, तो two into one plus R to raise power minus two plus twenty three रह गया, तो twenty three one plus R to raise power minus three, ये हो गया present value of cash inflow. और आउटफ्लो कितना है, ट्वेंटी, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, सिंपल ट्वेंटी। करेंगे क्या, इन सबको कैलकुलेटर में पुट करेंगे और हमारे पास आर आ जाएगा नाइन पॉइंट सेवन परसेंट, तो जो हमारा डेल्टा ऑप्शन बन जाएगा, ठीक है। अच्छा जी, six point thirty one exactly same है, ये थ्री मिलियन आ गया, ठीक है। और यहाँ पे देखें एट लाख आ गया हमारे पास, फिर हमारे पास ट्वेल्व लाख आ गया, और फिर हमारे पास एटीन लाख आ गया। थ्री मिलियन है तो थ्री के बाद सिक्स जीरोज आ रहे होंगे, ठीक है, क्लियर। अब की बार मैं क्या करता हूँ, छः जीरो कॉमन ले लेता हूँ, ये छः के छः जीरो कॉमन ले लिए। अब यहाँ से क्या करना है, थ्री, इसको क्या हो गया, अच्छा जी, अब यहाँ से क्या करना है, सिक्स जीरो कॉमन है, जब सिक्स जीरो कॉमन लूँगा तो एट भी कॉमन आ गया, सिक्स जीरो कॉमन है, थ्री ये हो गया और यहाँ तक कॉमन आ गया, और थ्री ये हो गया और यहाँ तक कॉमन आ गया, ठीक है। अच्छा जी, तो अब जब मैं कुछ लिखने वाला हूँ तो formula present value cash inflow equal to present value cash outflow. और सिक्स जीरो कॉमन ले लिए तो इनफ्लो में सबसे पहले बचेगा जीरो पॉइंट एट, ये जीरो पॉइंट एट बन गया, ठीक है। तो one plus R to raise power minus one plus ये रह गया वन पॉइंट टू, ठीक है। तो मेरे ख्याल में ये ज़्यादा सूटेबल नहीं लग रहा, गलती ना कर दें आप, तो इसलिए बस फाइव फाइव जीरो लाख लाख कॉमन ले लें, काम चल जाएगा। तो one point two one plus R to raise power minus two, फिर वन पॉइंट एट, वैसे भी वन पॉइंट एट इसका मतलब एक दो तीन, तीन स्पेसेस लग रही हैं, तो बेहतर ये है कि ये ना करें, ठीक है। इसकी बजाय आप लोग सिंपल सा ये करें, बस लैक लैक को कॉमन ले लें, ठीक है, लैक कॉमन ले लें, ये ज़्यादा सूटेबल रहेगा आपके लिए, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, सिर्फ लाख लाख कॉमन ले लेंगे, पाँच पाँच ज़ीरो कॉमन ले लेंगे, ठीक है। तो सिर्फ हम पाँच पाँच ज़ीरो कॉमन ले लेंगे, यहाँ से पाँच पाँच ज़ीरो कॉमन ले लेंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास एट रह जाएगा, ये ज़्यादा सूट है, जब एक दो तीन स्पेसेस लग रही है ना, तो one plus R two raise power minus one, फिर twelve, one plus R two raise power minus two plus eighteen, one plus R two raise power minus three. Present value cash inflow हो गया, equal to present value of cash outflow thirty है, यहाँ पे रखा थर्टी, क्या किया सबको कैलकुलेटर में पुट किया और आर हमारे पास आ जाएगा eleven point one eight percent, that is the alpha one. तो हमारे पास इस तरह से अल्फा आ जाएगा, ठीक है जी। अच्छा जी, लास्ट क्वेश्चन में हमारे पास 6.32 में the project has net present value 5641 at discounted rate of 8%। अगर डिस्काउंटेड रेट 8% है तो नेट present value 5641 है, ठीक है। और अगर डिस्काउंट रेट 10% है तो उसकी जो नेट present value है नेगेटिव में आ रही है 2354 negative. Estimate the IRR of the project, बताएं प्रोजेक्ट का IRR क्या होगा। ये जो हमने ऊपर वाले क्वेश्चन सॉल्व किए हैं ये हमने नेट present value के जरिए IRR कैलकुलेट किया। अब इस क्वेश्चन में क्या है, ऑलरेडी नेट present value की कैलकुलेटेड वैल्यूज हमारे पास गिवन है। अब वहां से हम क्या करेंगे, IRR कैलकुलेट कर रहे हैं। तो यहाँ पर IRR कैलकुलेट करने के लिए हम IRR का अपना फॉर्मूला यूज करेंगे। तो IRR का जो ओरिजिनल फॉर्मूला है, IRR is equal to lower rate plus net present value of lower rate, net present value lower rate minus net present value higher rate multiply by high rate minus low rate, ठीक है। तो ये फॉर्मूला हमारे पास है, ठीक है। अब वैल्यूज पुट कर देते हैं। What is the low rate, 8% is low rate, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास 8%, ठीक है। प्लस कर देंगे net present value low rate, 8% की नेट present value क्या है 5641, तो इधर आ जाएगा 5641, तो नीचे भी आ जाएगा 5641, माइनस है और ये 2354 भी माइनस में है, तो माइनस माइनस हो गया प्लस, तो 2354 मल्टीप्लाई बाय हाई रेट 10% है और लो रेट 8% है, ठीक है जी। तो ये हमने क्या किया, फॉर्मूला IRR का अप्लाई किया और सारी वैल्यूज़ को क्या किया, यहाँ पे पुट कर दिया। अब क्या करेंगे, ये सारी वैल्यूज़ को कैलकुलेटर से सॉल्व करेंगे तो कैलकुलेटर हमें 9.41% आंसर दे देगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप IRR कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर आपको एक नेट present value पॉजिटिव हो और एक नेट present value गिवन हो, या कोई भी आपको किसी भी डिस्काउंट रेट के ऊपर नेट प्रेजेंट वैल्यूज गिवन हो, तो यह IRR का अपना फॉर्मूला यूज करके आप IRR की वैल्यूज फाइंड इजीली कर सकते हैं, ठीक है। होप सो ये आपने IRR कैलकुलेशन कर ली।
और इसी तरीके से हमारा discounted cash flow chapter number six complete हो गया। Chapter number five full fledge simple interest और compound interest का मैं ऑलरेडी सारा का सारा अपलोड कर चुका हूँ। और chapter number six discounted cash flow में annuity, नेट present value और IRR भी कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह ताला chapter number four linear programming उसके ऊपर इंशाल्लाह डिस्कशन करूंगा और उसके बाद इंशाल्लाह स्टैटिस्टिक्स से कुछ चैप्टर्स जो डिफ़िकल्ट होंगे स्टूडेंट्स को लग रहे होंगे और जो स्टूडेंट्स कहेंगे तो एज़ पर देयर डिमांड वो मैं डिस्कस कर लूँगा। अपना ख्याल रखिएगा, अच्छे से तैयार कीजिएगा, अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।